मृत व्यक्ति के गहने पहनने चाहिए या फिर नहीं? मरने वाले से जुड़ी इन चार चीज़ों को भूलकर भी ना करें इस्तेमाल। नमस्कार, मैं हूं सिमरन और आप देख रहे हैं next9spiritual। मृत व्यक्ति के सामान का उपयोग करें या फिर नहीं, इस पर garud puran क्या कहता है, आज इसके बारे में आपको विस्तार से बताते हैं। देखिए, कई बार जाने अनजाने में लोग ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिसके कारण उनके छोटे-छोटे कामों में भी काफ़ी अड़चनें आनी शुरू हो जाती है। उन्हें समझ नहीं आता कि ऐसा आखिर हो क्यों रहा है। लाख कोशिशों के बाद भी सफलता नहीं मिलती है। दरअसल इस तरह की अड़चन पितृदोष के कारण आती है। कई बार मृत व्यक्ति की कुछ चीज़ों को धारण कर लेने से भी ऐसी तकलीफों का सामना करना पड़ता है। मृत व्यक्ति की कुछ चीज़ों को बिल्कुल भी धारण नहीं करना चाहिए। इसमें सबसे पहला मृत व्यक्ति के पहने गए कपड़े हैं। देखिए, मरे हुए व्यक्ति के जो भी कपड़े हैं, या तो उसे जला दें या फिर घर से बाहर निकाल दें। इसके अलावा उसके द्वारा पहने गए जूते, घड़ी या किसी तरह की एक्सेसरीज का भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। सबसे खास बात, मृत व्यक्ति महिला या पुरुष के आभूषण, चाहे वह सोने के ही क्यों ना हो, उनका इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इसके अलावा उस बेडशीट का भी यूज़ नहीं करना चाहिए जो व्यक्ति अपने जीवित रहते प्रयोग करता था। देखिए, इसके पीछे का कारण ये है कि garud puran के अनुसार इन सब चीज़ों में मरे हुए व्यक्ति का मोह समाया रहता है और आप जब इन चीज़ों को धारण करते हैं तो उस व्यक्ति की आत्मा आपसे संपर्क या फिर आपके आसपास आने की कोशिश करने लगती है। इससे आपके जीवन में नकारात्मकता का प्रवेश होता है और आपके छोटे-मोटे काम भी रुकना शुरू हो जाते हैं। लाख कोशिशों के बावजूद अड़चन आने लगती है। अगर किसी मृत व्यक्ति के सोने के आभूषण हैं और वह कीमती हैं, साथ ही आप उसे इस्तेमाल भी करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप उसे गलवा दें और एक नया रूप दे दें। यानी अगर वह सोने की चेन है तो आप उसे कंगन में तब्दील करा सकते हैं। इससे काफ़ी हद तक प्रेतात्मा का मोह समाप्त हो जाता है। वहीं बाकी जो चीज़ है वह 24 घंटे के अंदर ही घर से बाहर निकाल दें या फिर उसे नदी में प्रवाहित ज़रूर कर दें। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी और जानकारियों के लिए आप देखते रहिए next9spiritual। तब तक के लिए धन्यवाद।